salman khan की फिल्म का कौन सा सीन साउथ की मूवी में किया गया कॉपी? सलमान के कौन से बवाली एक्शन की साउथ के स्टार्स ने नकल की? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी डिटेल। सलमान खान ने टाइगर जिंदा है फिल्म में धांसू एक्शन सीन किया था। सलमान गन से ताबड़तोड़ फायरिंग करते नजर आए। इस सीन को साउथ की फिल्म KGF चैप्टर 2 में भी उठाकर ऐसे ही चेप दिया गया, केवल हीरो बदल गया। Rocky Bhai सोने का एक बिस्कुट लेने police station गए और वहां से लौटते वक्त गोलियों की बौछार करनी शुरू कर दी। ये सीन फिल्म के पहले teaser में भी था। सलमान खान के फैंस कहते हैं कि ये सीन टाइगर जिंदा है से उठाकर कॉपी किया गया है, क्योंकि उसी तरह उन्होंने बंदूक उठाई और नॉन स्टॉप जारी रही। salman khan की मूवी के इस सीन को साउथ की फिल्म विक्रम में भी हुबहू दिखाने का दावा किया जाता है। विक्रम में कमल हासन जब गन लेकर आते हैं तो उसी पोजीशन में दिखते हैं और यहाँ भी उनकी बंदूक से निकलने वाली गोलियां रुकती नहीं हैं। कमल हासन के सीन को जिसने भी देखा उसे सलमान खान की याद आ गई, क्योंकि टाइगर जिंदा है फिल्म 2017 में आई थी, जबकि कमल हासन की विक्रम मूवी 5 साल बाद 2022 में रिलीज हुई। साउथ की फिल्म कैथी, जिसे सलमान के टाइगर जिंदा है फायरिंग गन वाले सीन की कट पेस्ट बताया जाता है। इसमें एक्टर कार्थी एक सीन से ऐसे ही बंदूक से गोलियां उड़ाते नजर आते हैं। इस मूवी में गन वाला सीन इसलिए सुर्खियां बना क्योंकि 25 करोड़ की इस फिल्म ने 110 करोड़ का कलेक्शन किया था, और वो भी ऐसे वक्त में जब साउथ की फिल्मों का उतना क्रेज नहीं था जितना मौजूदा वक्त में है। साउथ की एक और मूवी है वॉल्टर बोरैया। इसमें चिरंजीवी का फाड़ू करेक्टर है। ऐसे ही एक सीन में चिरंजीवी ने बंदूक उठाई है। इसे भी फैंस सलमान खान की टाइगर जिंदा है से जोड़ते हैं। दावा किया जाता है कि इस मूवी के सीन का आइडिया सलमान की फिल्म से नकल किया गया। 2023 में आई फिल्म थिनीबू साउथ की ऐसी ही मूवी है जिसके फायरिंग वाले सीन को कोई भूल नहीं सकता। इसे भी टाइगर जिंदा है के सीन की कॉपी बताया जाता है। टाइगर जिंदा है के क्लाइमैक्स में जो सीन है उसमें सलमान एम जी फोर्टी टू नाम की बंदूक से भयंकर फायरिंग करते हैं। बताया जाता है कि सीन में सलमान ने 500 गोलियां बरसाई थीं। इस सीन की शूटिंग 3 दिनों में की गई थी। एम जी फोर्टी टू के 2 पीस इस्तेमाल किए गए थे क्योंकि फिल्म की शूटिंग के दौरान गर्मी पड़ रही थी। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि सलमान खान के एक्शन भी साउथ में अब कॉपी किए जाने लगे हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।